Hello everyone, welcome to ARTS STUDY MEDE EASY. ARTS STUDY MEDE EASY में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started history series of modern Europe. जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने आधुनिक यूरोप का हिस्ट्री सीरीज स्टार्ट करा है। इसमें हम लोग Patna University BA part 2 के syllabus को कवर कर रहे हैं। ये हम लोगों का नौवां lecture है। इससे पहले हम लोगों ने 8 lecture करा है। अगर आपने आठों lecture को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। इस नौवें lecture में हम लोग achievements of the National Assembly को देखेंगे। पिछले लेक्चर्स में हम लोग कॉजेज देख चुके हैं, नेचर देख चुके हैं और सिग्निफिकेंस को देख चुके हैं। अब हम लोग जो National Assembly का गठन हुआ था, टेनिस कोर्ट ओथ हुआ था, उसके बाद संविधान सभा बनाया वो लोग, और संविधान सभा का गठन करके संविधान को बनाने का कोशिश किया गया। 1791 में संविधान भी बनाया गया। तो ये सब का उपलब्धि क्या था, National Assembly जो था संविधान सभा, तो उसका क्या-क्या उपलब्धि था उसको हम लोग इस lecture में देखने का कोशिश करेंगे। तो अगस्त 1789 में संविधान सभा ने अनेक महत्वपूर्ण कार्य किए। 4 अगस्त की रात को आयोजित अधिवेशन के दौरान कुलीन और पादरियों के प्रतिनिधियों ने परंपरागत रूप से प्राप्त विशेष अधिकार को स्वेच्छा से त्याग दिया। तो अब क्या हुआ, अगस्त में संविधान सभा बना, ठीक है। संविधान सभा ने बहुत, सॉरी बना नहीं, संविधान सभा ने बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्य किए अगस्त में। और 4 अगस्त को इसका सबसे एक इम्पोर्टेंट कार्य ये है कि जो फर्स्ट स्टेट के थे, पादरी वर्ग और कुलीन वर्ग जो थे, तो उन लोगों ने क्या किया, उनको जो प्रिविलेज मिलता था, जो विशेष अधिकार मिलता था, तो उसको वे लोग स्वेच्छा से त्याग दिए। खैर उन लोगों का मन तो नहीं था, लेकिन एक तरह से जो, अ, रिवॉल्यूशन हुआ, 1789 की क्रांति हुई, उसके बाद से मतलब प्रेशर टाइप का क्रिएट होने लगा। तो वे लोग क्या किए, एक तरह से मतलब स्वेच्छा से ही त्याग दिए कि सोचे कि नहीं अब मुश्किल जो है बढ़ने लगा उन लोगों के लिए। तो इन अधिकारों के तहत गांव के पादरियों ने शुल्क त्याग किया। तो गांव के पादरी जो शुल्क लेते थे उसको क्या किए वे लोग, त्याग कर दिए। जो न्यायाधीश होते थे, यानी कि समाज में जो न्याय के देने का काम करते थे, उन लोगों ने अपने उपाधियां और सामान को क्या किया, त्याग दिया। रात भर चला इस अधिवेशन, जो अधिवेशन चला National Assembly का, उसमें 30 अध्यादेश जारी किया गया, जो अचानक हुए सामाजिक क्रांति में क्या था, एक तरह से बहुत बड़ा बदलाव था जिसकी उम्मीद किसी ने भी नहीं किया था। थोड़ा सा आपको पीडीएफ में एरर मिल जाएगा क्योंकि कंप्यूटर का लैंग्वेज हिंदी नहीं होता है, तो काफ़ी मतलब दिक्कत आता है उसको बनाने में। एकाएक फ्रांसीसी समाज जो है वर्ग के आधार पर बटा हुआ समाज क्या हो गया, अचानक से मतलब बराबर के समाज की तरफ मूव करने लगा। भेदभाव धीरे धीरे मतलब ख़त्म होने लगा। अचानक से ये सब अधिवेशन जो संविधान सभा ने जारी किया उसके जो मतलब डिक्लेरेशन हुआ उसके हिसाब से, तो 26 अगस्त को मानव अधिकार का घोषणा भी किया गया उसके द्वारा। अब जो घोषणा किया गया मानव अधिकार का, उसके तहत स्वतंत्रता, संपत्ति, सुरक्षा को प्रत्येक मानव का मूलभूत अधिकार माना गया। मतलब <clears throat> बोला गया कि ईच ह्यूमन बीइंग को उसके पास प्रॉपर्टी का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है और उसके सिक्योरिटी का, मतलब वो सुरक्षित रहे जहाँ भी है, उसका उसको अधिकार है, एक तरह से उसका मूलभूत अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स है।
घोषणा पत्र में स्पष्ट कहा गया है कि मनुष्य जो है वो जन्म से स्वतंत्र है, अतः वह अधिकारों की समानता रखता है। यानी कि मनुष्य जो है वो कहीं भी बेड़ियों में जकड़ा हुआ नहीं है, जन्म से ही स्वतंत्र पैदा हुआ है, उसको कहीं भी आप मतलब एक तरह से कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। प्रत्येक मनुष्य की स्वतंत्रता ऐसी हो जिससे अन्य की स्वतंत्रता कम ना हो। अब देखिए जो लिबर्टी दिया गया, स्वतंत्रता दिया गया, उसमें एक तरह से रोक भी लगाया गया, लिमिट लगाया गया कि इतना भी ज़्यादा स्वतंत्र नहीं हो जाए कि दूसरे का स्वतंत्रता का क्या हो जाए, हनन होने लगे। एक लिमिट में ही स्वतंत्र रहे इंसान जो है, मनुष्य जो है, ताकि दूसरे का भी स्वतंत्रता को क्या एक तरह से मतलब हानि नहीं पहुंचे या दूसरे का स्वतंत्रता क्या हो, कम ना हो। कानून के सम्मुख सभी को समानता का अधिकार दिया गया, मतलब जितने भी लोग थे सबको इक्वल किया गया। किसके? Equal in front of law, यानी कि कानून के सामने या कानून का मतलब नज़रों में, ठीक है, सबको अब बराबर देखा जाने लगा। मानव अधिकारों के इस घोषणा पत्र का विश्लेषण करने से स्पष्ट होता है कि इसमें मध्यम वर्ग के हितों पर काफ़ी ध्यान दिया गया। अब हम लोग पिछले लेक्चर में जो फ्रांसीसी क्रांति का नेचर देखे थे उसमें हम मध्यम वर्गीय स्वरूप को हम लोगों ने देखा था, ठीक है। अगर नहीं देखे तो आप मतलब एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप उस लेक्चर को देख लीजिए। तो उसमें क्या था कि मध्यम वर्ग का ज़्यादा प्रभाव रहा इस क्रांति में, इसी कारण संपत्ति के अधिकार को प्रमुखता दी गई। अब क्या हुआ, इस क्रांति के बाद जो National Assembly जो जो डिक्लेरेशन निकाला उसमें प्रॉपर्टी पे ज़्यादा मतलब फोकस किया गया एक तरह से, और इसके पीछे कारण यही था कि मध्यम वर्ग का ज़्यादा प्रभाव अब देखने लगा था वहाँ पे, और मध्यम वर्ग के पास पैसा ज़्यादा था। संविधान सभा द्वारा अन्य प्रमुख कार्यों के तहत दंड विधान में सुधार किया गया तथा प्रेस स्वतंत्रता की गारंटी की गई। वहाँ पे जो मतलब एक तरह से जो पनिशमेंट दिया जाता था उसमें भी थोड़ा बहुत सुधार किया गया। जो प्रेस था उसको भी फ्रीडम दे दिया गया कि आप स्वतंत्र रूप से कार्य कर सकते हैं। किंतु राजनैतिक सुधारों में महिलाओं के लिए कुछ विशेष नहीं किया जाना तथा केवल कर देने वाले वालों एक संपत्ति धारक पुरुषों को ही मताधिकार प्रदान किया जाना, इसकी दो प्रमुख कमियां थी। अब सबका निगेटिव और पॉजिटिव एस्पेक्ट होता है, तो इसका निगेटिव एस्पेक्ट ये रहा कि महिलाओं के लिए मतलब कुछ नहीं हुआ इसमें, बिल्कुल नहीं। और जो पुरुष थे या जो और भी जो लोग थे तो उसमें वोटिंग वाले जो लोग थे उनको भी दो श्रेणी में बांट दिया गया, एक एक्टिव और दूसरा इनएक्टिव। जो अपने मतलब पूरे एक कमाई का, महीना का कमाई का तीन दिन जो है एज अ टैक्स देते थे, कर देते थे, उनको क्या किया गया, वोटिंग राइट दिया गया। और जो तीन दिन से कम का देते थे या नहीं देते थे उनको वोटिंग राइट नहीं दिया गया। संविधान सभा ने चर्च व्यवस्था में सुधार के कुछ प्रावधान किए, जिसके तहत चर्च की संपत्ति को बेचने का निर्णय लिया गया ताकि सरकार की वित्तीय स्थिति में क्या हो सके, सुधार हो सके। अब जो चर्च का मतलब रूल रेगुलेशन था उसमें भी कुछ चेंजेस लाया गया। चर्च का जो संपत्ति था एक तरह से उसको डिसइन्वेस्टमेंट किया गया, ठीक है, मतलब लोगों में बांटा गया उसके बाद, ताकि क्या हो सके, लोग भी थोड़ा सक्षम हो सके, सरकार जो है कुछ अपना हिस्सा ले लिया, स्टेक ले लिया उसमें, ताकि जो उसका भी इकोनॉमिक स्थिति जो खराब चल रहा था वो सही हो सके। साथ ही फ्रांस में बिशपों की संख्या 134 से घटा करके तिरासी कर दी गई और चर्च के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के लिए वेतन निर्धारित किया गया।
अब क्या हुआ, जितना ज़्यादा लोग रहेगा, जैसे मैक्सिमम गवर्नेंस तो मिनिमम गवर्नेंस, ठीक है, तो ए सॉरी जो मैक्सिमम गवर्नमेंट के लिए मिनिमम गवर्नेंस का पॉलिसी अपनाया जाता है, यानी कि जितने कम से कम लोग शासन करेंगे उतना ज़्यादा मतलब एक तरह से पकड़ होगा, उतने अच्छे से बोला। अब अब जैसे सरकार चल रहा है तो दस पीएम बना दिया जाए कंट्री में तो खुद मतभेद होने लगेगा। तो वैसे ही बिशप में भी था, एक सौ चौंतीस था, तो सब अलग अलग अपना मतलब एक तरह से अलग अलग थॉट था, वो लोग अलग अलग प्रभुत्व दिखाते, ज़्यादा नंबर था तो ज़्यादा टैक्स कलेक्ट करते, मतलब एक तरह से उनका नंबर को कम करने से कहीं ना कहीं फ़ायदा होता है, इसलिए उसके नंबर को क्या किया गया, घटा दिया गया। उसके जो चर्च के और भी ऑफिशियल्स थे, कर्मचारी लोग थे, उनको एक तरह से वेतन निर्धारित कर दिया गया कि हाँ आपको इतना ही मिलेगा, इतने में ही आपको अब गुजारा करना है। चर्च के सभी अधिकारियों को संविधान का समर्थन करने की शपथ लेना अनिवार्य किया गया, यानी कि जितने भी ऑफिसर्स थे, चर्च के ऑफिशियल्स थे, उनको एक तरह से प्लेस दिया गया, शपथ दिया गया कि आप जो संविधान बन रहा है उसका क्या करेंगे, समर्थन करेंगे। पोप समेत फ्रांस के अनेक पादरियों ने संविधान सभा के सुधारों को एक तरह से अपने विशेष अधिकारों का हनन माना। तो जो पोप थे और फ्रांस के मतलब कुछ और पादरी थे, वो समझते थे कि ये जो संविधान सभा जो भी डिक्लेरेशन निकाल रहा है, जो भी मतलब बात बोल रहा है, इससे क्या हो रहा है, उनके विशेष अधिकार का क्या हो रहा है, हनन हो रहा है। तो कुछ पादरी के समूह जो थे वो क्या किए, इन सुधारों के विरोधी हो गए, और नॉन ज्यूरर जो विरोधी हो गए उनको क्या कहा गया, नॉन ज्यूरर कहा गया। जबकि संविधान की शपथ लेने वाले पादरी समूह को क्या कहा गया, ज्यूरर, यानी कि जो सपोर्ट किए उनको ज्यूरर और जो सपोर्ट नहीं किए उनको नॉन ज्यूरर। सुधार विरोधी पादरियों में से अनेक ने फ्रांस छोड़ दिया एवं यूरोप के अन्य देशों में जाकर क्रांति के विरोध में प्रचार करने लगे। तो अब जो कुछ पादरी वर्ग थे जो मतलब एक तरह से नॉन ज्यूरर थे, तो उनको थोड़ा सा मजबूरी हो गया कि अब उनको क्या करना पड़ा, देश छोड़ के जाना पड़ा। वहाँ पे टिक पाना उनके लिए एक तरह से मुश्किल हो गया, तो वे लोग देश छोड़ के चले गए और बाहर में जाकर के वहाँ के क्रांति के विरुद्ध क्या करने लगे, प्रचार करने लगे। अब जो सत्रह सौ इक्यानवे में नया संविधान आया उसका हम लोग देखते हैं कि क्या क्या मतलब पॉइंट्स है। तो संविधान सभा ने सत्रह सौ इक्यानवे में फ्रांस का क्या किया, पहला लिखित संविधान बनाया। और इस संविधान में दो बातों पर बल दिया गया। पहला लोक प्रभुत्व, यानी कि जो कॉमन लोग है उसका जो भी बात हो, जो भी उसका प्रभाव, उस पर बल दिया गया, जिसके तहत सभी शक्तियों का स्रोत जो है जनता को माना गया। और दूसरा जो है शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत पर, शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत यानी कि जो पावर था वो बांट दिया गया। ये नहीं कि यहाँ पावर एक ही आदमी के पास जब पावर होता है तो वो आदमी निरंकुश हो जाता है। तो इसमें क्या किया गया, पहले सबसे पहले कि जनता को जो है पावर का स्रोत माना गया, और दूसरा जो पावर को क्या कर दिया गया, डिवाइड कर दिया गया, जिसके तहत जो है सत्ता के तीनों अंगों यानी कि लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी, तीनों में क्या किया गया, उसको बांट दिया गया।
ताकि क्या रह सके, शक्ति में संतुलन बना रहे। नए संविधान में राजा की भूमिका को क्या किया गया, प्रति प्रतीकात्मक रखा गया, जिसका वेतन निश्चित कर दिया। अब राजा क्या हो गया, बस नाम मात्र का हो गया, बस प्रतीक मात्र का रह गया और उसका वेतन निश्चित कर दिया गया। ये नहीं कि हाँ अब उसको जितना मर्जी उतना फिजूल खर्ची नहीं कर सकता था, एक लिमिट में ही खर्च कर सकता था, उसको जितना वेतन मिलता था उतने ही में से काम चलाना पड़ता था। हालांकि कुछ राजा को अधिकार भी दिया गया, विशेष अधिकार, जैसे अगर कोई विधायिका में कोई अगर पास होता है बिल, ठीक है, तो उस कानून को क्या कर सकता है, चार साल तक रोक के रख सकता है। ये एक पावर उसको दिया गया। अगर मतलब अग्री नहीं करे, जैसे अभी प्रेसिडेंट के पावर होता है, लास्ट में जब बिल पे साइन होता है उसके बाद ही कोई जो एक्ट होता है वो कानून बनता है, तो वैसे ही उसको भी दिया गया कि चार वर्ष तक वो क्या कर सकता है, जो एक्ट है उसको रोक के रख सकता है, कानून नहीं बनने दे सकता है, यही अधिकार दिया गया। विधायिका सदस्यों के निर्वाचन के लिए नागरिकों को दो भागों में बांटा गया, सक्रिय और निष्क्रिय। पहले देख चुके हैं हम लोग। कर देने वाले नागरिकों को सक्रिय कहा गया, जिन्हें मतदाता मतदान करने का अधिकार प्राप्त था, जबकि शेष नागरिकों को निष्क्रिय माना गया। आप जो कर देते थे उनको सक्रिय और जो कर नहीं देते थे निष्क्रिय। तो निष्क्रिय जो थे उनको वोटिंग राइट नहीं दिया गया। संविधान सभा ने तत्कालीन फ्रांस की प्रशासनिक संरचना में बदलाव किया। जो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी था, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था वहाँ का प्रशासनिक संरचना, उसमें भी क्या किया गया, चेंज किया गया। किसके द्वारा, National Assembly के द्वारा। जो बुर्बो वंश के शासनकाल में फ्रांस का प्रशासन सामंतों एवं केंद्र नियंत्रित प्रांतों में बटा हुआ था, उसको अब क्या कर दिया गया, अब थोड़ा सा उसमें बदलाव किया गया। संविधान सभा ने परंपरागत व्यवस्था को समाप्त करके संपूर्ण देश को क्या किया, तिरासी भागों में विभाजित कर दिया। और भागों में विभाजित करने का मुख्य लक्ष्य क्या रहा होगा, ताकि अच्छा से वहाँ पे क्या हो सके, गवर्नेंस को मतलब एक तरह से अप्लाई किया जा सके, अच्छा से गवर्नेंस किया जा सके। प्रत्येक विभाग का शासन निर्वाचित इकाई संचालित करती थी। जो वहाँ पे निर्वाचित होते थे, मतलब जो इलेक्ट हो करके जाते थे, वही उनको उसको क्या करते थे, एक तरह से एडमिनिस्टर करते थे, यानी कि उसका संचालन करते थे, जिसका चुनाव में केवल सक्रिय नागरिक ही करते थे। जो लोग एक्टिव सिटीजन थे, जो कर देते थे, वही लोग इसका चुनाव करते थे। इस तरह संविधान सभा द्वारा निर्मित नवीन फ्रांस में व्यवस्था पर नियंत्रित बुर्बो वंश के शासक से मध्यम वर्ग के प्रतिनिधियों में हस्तांतरित हो गया, जिसमें किसानों एवं श्रमिक वर्ग की भूमिका जो है नगण्य ही रही। तो जब संविधान सभा ने जो मतलब ये चेंजेस लाया तो इससे किसी को फ़ायदा नहीं हुआ, जो किसान वर्ग थे या जो नीचे वाले वर्ग के लोग थे उसे फ़ायदा नहीं हुआ। क्या हुआ कि जो टैक्स देते थे, जो मिडिल क्लास के ऊपर वाले वर्ग के लोग थे, वो उन्हीं लोगों के हाथ में एक तरह से। अब क्या हुआ कि सामंत के पावर, मतलब जो सेकेंड स्टेट था या फर्स्ट, उसका पावर बस थर्ड स्टेट के ऊपर वाले वर्गों में आ गया। तो एक तरह से कुछ खास फ़ायदा दिखा नहीं यहाँ पे। सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ बानवे के काल में संविधान सभा द्वारा फ्रांस में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक बदलाव लाने में बहुआयामी प्रयास किए, जिनसे सामंतों के विशेषाधिकार समाप्त किए गए। तो इस जो कानून सभा में बहुत मतलब ये जो सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ बानवे के काल में संविधान सभा क्या किया, बहुत सारा चेंजेस लाया।
सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक बदलाव लाया, जिससे क्या हुआ, धीरे धीरे सामंत का जो विशेष अधिकार था वो धीरे धीरे खत्म हो गया। चर्च की संपत्ति का क्या किया गया, राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, नेशनलाइज कर दिया गया उसको, और राज्य के आर्थिक साधन जो साधन था उसको बढ़ाने का प्रयास किया गया। किसके थ्रू? चर्च के ही संपत्ति के थ्रू। मानव अधिकारों की घोषणा एवं संविधान बनाकर समतापरक शासन की स्थापना का मार्ग को क्या किया गया, प्रशस्त किया गया, यानी कि जो ह्यूमन राइट्स था उसका डिक्लेरेशन किया गया और जो संविधान बना करके क्या किया गया, एक तरह से इक्वलिटी लाने का कोशिश किया गया। हालांकि संविधान सभा के कार्यों में कुछ दोष भी थे। एक तो सक्रिय निष्क्रिय वाला दोष, यानी कि सिटीजन को बांट दिया गया, समूह में मतदान विधान से सार्वभौम मतदान के अधिकार को क्या किया गया, नकार दिया गया, ये सबसे बड़ा दोष है। इससे क्या होता है, जो नारा था वहाँ का लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी का, इक्वलिटी तो आया ही नहीं, तो क्या फ़ायदा हुआ इसका। इस तरह समानता का नारा जो है संविधान निर्मित व्यवस्था में प्रवेश ही नहीं कर पाया। संविधान ने प्रावधान किया गया कि तत्कालीन संविधान सभा के सदस्य आगामी विधायिका के सदस्य नहीं बन सकते हैं। अब जो उसमें तत्कालीन में जो मतलब संविधान सभा में जो सदस्य थे वह फिर से जो है उसमें विधायिका के सदस्य नहीं बन सकते थे। ये भी एक तरह से इसका क्या था, दोष था। अतः नवनिर्मित व्यवस्थापिका को निर्मित संविधान अनुरूप चला सके ऐसे सदस्यों की अनु, अनुपस्थिति रहे। अब ऐसे सदस्य थे ही नहीं जो नया नया जो संविधान सभा बना उसको क्या कर सके, हैंडल कर सके। हैंडल वही लोग कर सकते थे जो पहले से क्या थे, एक तरह से एक्सपर्ट थे। अब एक्सपर्ट लोगों को जब चुनाव लड़ने का, विधायिका में प्रवेश करने का ही आदेश नहीं दिया गया तो फिर मतलब दिक्कत आने लगा। जो अनएक्सपर्ट लोग थे वो मजबूरन में मतलब वहाँ पे सेलेक्ट होकर के जाते थे, और जब वो सेलेक्ट होकर के जाएंगे तो उनके पास तो कोई एक्सपीरियंस है नहीं, तो वो कैसे काम करेंगे। तो एक तरह से ये क्या रहा, इसका दोष रहा। संविधान एवं अन्य बदलाव के केंद्र में मध्यम वर्ग यानी कि जो बुजुर्गा वर्ग था उसको रखा गया। इस कारण जो है मजदूर, किसान तथा क्रांति के लाभ जो है हस्तांतरित नहीं हुए, यानी कि जो मजदूर थे और जो किसान थे उन तक जो है क्रांति का लाभ नहीं पहुंचा। ये केवल क्रांति का लाभ ज़्यादातर की ज़्यादातर क्रांति का जो लाभ है उसका हिस्सा किसको मिला, मध्यम वर्ग और बुजुर्गा वर्ग ही भी बोल सकते हैं जिनको, यानी कि जिनके पास पैसा था बस उन्हीं को फायदा हुआ। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you for watching, stay tuned with us.